देश की संसद पर हमला हो और हमलावर संसद की सुरक्षा में सेंध लगाकर घुसे हों, पूरी दुनिया की निगाहें संसद से आती खबरों पर टिकी हों, तब ऐसे में Godi Media के बहादुर कैमरे पर पूरी दुनिया के लिए तमाशा पेश कर रहे हों, तो सोचिए ऐसी मीडिया के लिए हर तरफ थू-थू ही होगा। वैसे ही आज देश की संसद के बाहर देखने को मिला, जब संसद पर हमला करने वालों के सबूत को लेकर टीवी मीडिया में आपसी खींचतान मच गई, छीना झपटी होने लगी। जिसे स्मोक कैंडल से हमला हुआ, मीडिया उसके लूटपाट करने में लग गया। फोरेंसिक की टीम सबूत इकट्ठा करने के लिए बाद में पहुंची, उससे पहले ही दुनिया को हमारी जाबाज मीडिया ने सबूत दिखा दिए। किस तरह TRP पाने के लिए पत्रकारिता छोड़ चुका हमारा मीडिया ऐसी हरकतें कर रहा है। दरअसल सोशल मीडिया पर कुछ Video Viral हुई, जिसमें से मैं एक Video में एक महिला दिख रही है जिसका नाम नीलम है। उस पर और उसके साथी पर अमोल शिंदे पर सदन पर हमला करने का आरोप लगे हैं, जिसके बाद नीलम की Video भी आई, उसमें वो बोल रही है, मेरा नाम नीलम है, मैं बेरोजगार हूँ, ये सरकार तानाशाह है, हम लोगों की आवाज नहीं सुनी जा रही, सड़क पर लाठियों से हमें पीटा जा रहा है, इसलिए हम लोगों ने ये रास्ता चुना। इतना सब तो ठीक था, लेकिन उसके बाद जो हुआ उसने हमारी मीडिया की सच्चाई सबके सामने लाकर रख दी। जरा आप लोग भी इस Video को देख लीजिए। तो देखा आपने, इस Video में काफी सारे पत्रकार दिख रहे हैं जिनके हाथ में माइक आईडी है और वो अपने अपने चैनल के लिए ग्राउंड से खबरें बता रहे हैं। लेकिन एक पत्रकार के हाथ में पीले कलर की कोई चीज है जिसको हर कोई छीनना चाह रहा है। असल में ये क्या चीज है, चलो हम आपको बता देते हैं। ये स्मोकिंग कैंडल है, इसी से ही संसद पर हमला किया गया था। लेकिन फोरेंसिक की टीम इस हमले की जांच के लिए बाद में गई, पहले हमारी मीडिया पहुंच गई और उन्हें ये सबूत मिल गया, जिसे दिखाकर ही वो TRP बटोरने लगे। हमारी मीडिया ऐसी ही थोड़ी ना पूरी दुनिया में फेमस है, अपनी असली हकीकत तो दिखानी ही थी। तो बाकी सारे मीडिया चैनल्स के रिपोर्टर अब लग गए स्मोकिंग कैंडल को छीनने में, ताकि वो भी अपने चैनल पर इसको दिखा सकें। तो फिर क्या था, पत्रकार लग गए आपस में लड़ने, स्मोकिंग कैंडल को एक दूसरे से छीनने, बिना ये परवाह किए कि उनकी इन हरकतों को पूरा देश देख रहा है, उनकी असलियत को पूरा देश देख रहा है। आपस में छीना झपटी करने लगे और इसी छीना झपटी का Video अब सोशल मीडिया पर Viral हो गया। अब सोशल मीडिया पर Video Viral हो और लोग प्रतिक्रियाएं ना दें, ऐसा कैसा हो सकता है। लोगों ने भी जमकर मीडिया की क्लास लगानी शुरू कर दी। कुछ लोगों ने ट्विटर पर यह भी लिख दिया कि सबसे तेज दिखाने के चक्कर में शर्मसार होता गिद्ध मीडिया। कुछ ने कहा स्मोक कैंडल के लूटपाट करता Godi Media. वैसे कानूनन सबूत के साथ छेड़छाड़ करने का अपराध बनता है, लेकिन सभी अपने लोग हैं इसलिए सब माफ है। वहीं कुछ ने कहा शादी में नोट लूटने वालों का भी ऐसा हाल नहीं होता जो हमारे मीडिया का हो गया है।
लोगों ने तो यहाँ तक कह दिया कि इन जोकरों को देखिए कैसे TRP के लिए आपस में लड़ रहे हैं। आपको लगता है ये सरकार से सवाल पूछ पाएंगे? खैर दोस्तों, ये तो हुई लोगों की बात कि Godi Media की इन हरकतों पर वो लोग क्या सोच रहे हैं, लेकिन आप लोगों की क्या प्रतिक्रिया है इस Video पर, हमें कमेंट करके अपनी राय जरूर दें और बाकी तमाम खबरों को देखने के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ।